Welcome back to Eklavya study point and I am Sachin. और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि Class 12th की इंग्लिश कोर का जो आपका बोर्ड एग्जाम होने वाला है 2022-23 सेशन का, इसका जो sample paper है वो आ चुका है। इसका मतलब है आपका बोर्ड एग्जाम का जो question paper है वो कैसा डिजाइन होने वाला है ये मैं आज आपको बताऊंगा इस वीडियो के अंदर। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। तो देखिए आपका जो पेपर है वो 80 नंबर का आने वाला है, 3 घंटे का एग्जाम चलेगा आपका। जनरल इंस्ट्रक्शंस की बात करें तो आपको 15 मिनट का टाइम दिया जाएगा question paper को रीड करने के लिए, ठीक है। और उसके बाद आपका जो question paper है वो 3 पार्ट्स में डिवाइडेड रहने वाला है यहाँ पे, जिसमें जो है आपका रीडिंग सेक्शन होगा, राइटिंग सेक्शन होगा और लिटरेचर होगा। सो थर्ड यहाँ पे पॉइंट ये कहता है कि attempt questions based on specific instructions for each part, write the correct question number in your answer sheet to indicate the options being attempted. आपको अपने आंसर शीट में क्वेश्चन नंबर सही से डालना है ताकि चेक करने वाले को दिक्कत ना हो। सो सेक्शन ए की बात करें तो अनसीन पैसेज का पहला क्वेश्चन आपका रहने वाला है और ये आप देख ही सकते हैं कि किस तरीके से आपका ये पूरा पैसेज दिया हुआ है, ठीक है। और फिर इसके पैसेजेस पे बेस्ड जो क्वेश्चंस हैं वो यहाँ पे एमसीक्यूज की फॉर्म में दिए गए हैं, ठीक है। और ये पहला क्वेश्चन आपका एमसीक्यू है, दूसरे वाले में आपको लिखना है भाई, ठीक है। तीसरे वाले में भी आपको लिखना है, चौथे वाले में फिर आपको एमसीक्यू टाइप से दिया हुआ है, फिर जो फिफ्थ वाला है उसमें भी आपको एमसीक्यू टाइप से दिया हुआ है, सिक्स्थ में आपको लिख के बताना है, ठीक है। फिर आगे आपका ये थोड़ा सा fill in the blanks type से है, ठीक है। इसको फिर आपको कंप्लीट करना है सेंटेंस को। फिर आपका एमसीक्यू है, फिर एमसीक्यू है। फिर दूसरा क्वेश्चन जो आपका है ये भी अनसीन पैसेज का है। सो अनसीन पैसेज को आप पूरा अच्छे से रीड करोगे और फिर उसके बाद आपको यहाँ पे कुछ टेबल्स में डेटा भी दिया गया है, आप इसको अच्छे से पढ़ोगे और फिर आप अपना आंसर यहाँ पे दोगे, ठीक है। आप क्वेश्चन का टाइप देख सकते हो कि किस तरीके से आपसे पूछा गया है, ठीक है। सो ये आपका अनसीन पैसेज का फर्स्ट एंड सेकंड क्वेश्चन रहने वाला है। फिर आपका थर्ड क्वेश्चन से जो है सेक्शन बी स्टार्ट हो जाएगा, क्रिएटिव राइटिंग स्किल्स। सो यहाँ पे आपको क्या करना है, ए और बी में से कोई एक करना है। ए में दिया गया है कि आपको एक नोटिस ड्राफ्ट करना है, इट मींस आपके सिलेबस में राइटिंग सेक्शन में नोटिस आने वाला है। फिर अथवा में या फिर और आप इसको कह सकते हो, और में आपको जो है यहाँ पे दिया गया है, अगर आप इसको ध्यान से देखें कि draft a notice in not more than 50 words, यहाँ भी आपको नोटिस ही दिया गया है, ठीक है। सो इस तरीके से है। फिर इसी का जो सेकंड क्वेश्चन है सेक्शन बी का, वो है इसमें से ए में अगर आप यहाँ पे देखते हैं, ठीक है, कि यू है, you are doctor Suchitra Mukherjee, you have received an invitation from the director. आपको यहाँ पे एक्सेप्ट करते हुए एक रिस्पॉन्ड लिखना है, ठीक है, कि कैसे इनविटेशन को आप एक्सेप्ट करते हो। ये मैंने आपको अच्छे से करवाया है, अगर आपने वीडियो नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक प्रोवाइड कर दूंगा।
फिर है ड्राफ्ट एंड इनविटेशन, इनविटेशन पे मतलब आया हुआ है, इट मीन्स इनविटेशन आपको करना ही करना है। फिर थर्ड क्वेश्चन जो आपको दिया गया है, ठीक है, यहाँ पे अगर आप देखोगे सो यहाँ पे क्या है कि you are Meenu Sen, an intern in a software company in Hyderabad. You feel that the growing relationship of companies with non profit organisations have made corporate social responsibility the buzzword today. Your own involvement in one such project for your has, uh, company has convinced you that CSR looks beyond the company profits and focuses on benefiting the greater, uh, greater community. So आपको यहाँ पे एक लेटर लिखना है, ठीक है, एक लेटर ही आपको यहाँ पे लिखना है जो आपसे पूछा गया है कि जिसमें आप अपने ओपिनियंस बताओगे सीएसआर से रिलेटेड, या जो भी क्वेश्चन में आपको डेटा दिया गया है इसको आप पढ़ के बता सकते हो। फिर उसके बाद जो है एडवर्टीजमेंट, ठीक है, इसमें क्या है कि आपको कि भाई you are Meenu Sen employed as an assistant manager for corporate social responsibility in your current company in Hyderabad. You saw the given advertisement in the newspaper and wish to apply for the position advertise. So यहाँ पे आपने एडवर्टीजमेंट देखा और आप एक जॉब लेटर अब, अब यहाँ पर लिखोगे, ठीक है। सो ये मैंने लेटर्स आपको करवा रखे हैं। फोर्थ क्वेश्चन में अगर आप यहाँ पे देखोगे आर्टिकल लिखने को आया हुआ है, ठीक है, और इसी को और करके भी दिया गया है, यहाँ पे रिपोर्ट आई हुई है। So article, report, advertisement, notice, invitation, ये सब मैंने आपको करवा रखा है। सेक्शन सी की तरफ जब आप बढ़ोगे तो ये लिटरेचर, लिटरेचर सेक्शन है और यहाँ पे आपको पहले ही क्वेश्चन के ए पार्ट में पोम दी गई है। पोम को अच्छे से पढ़ने के बाद आप यहाँ पे इसके एमसीक्यूज को देखेंगे, ठीक है। एमसीक्यूज को देखने के बाद आप इसमें से जो सबसे बेस्ट ऑप्शन आपको लगता है उस पर आप अपना आंसर दोगे। देखिए जो नए जो सिलेबस के अकॉर्डिंग डिलीटेड चैप्टर्स से पहले वो सब वापस आ चुके हैं, रोड साइड स्टैंड और ये सब जितनी पोम्स वगैरह हैं जो चैप्टर्स डिलीट हुए थे वो सब मैंने करवा दिए हैं। सभी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप अच्छे से उनको देख लें, आपका काम बहुत बढ़िया बन जाएगा, ठीक है। फिर ये पोम से रिलेटेड ही आपके सारे क्वेश्चंस यहाँ पे पूछे जाने वाले हैं और आगे जो वन पॉइंट बी क्वेश्चन है ये भी आप अटेम्प्ट कर सकते हो अगर ऊपर वाला आपको नहीं समझ आता। इसमें भी एक पोम दी गई होगी या थिंग ऑफ ब्यूटी या व्हाटएवर कोई भी आ सकती है। और उसके बाद आप एमसीक्यूज को देखेंगे। ये कर लेने के बाद में आपको फिर एक्सट्रैक्ट दिया गया है और एक्सट्रैक्ट को आप पढ़ोगे, ये आपके बुक्स के चैप्टर में से ही एक्सट्रैक्ट दिया गया है, चैप्टर जो है आपका on the face of it वहाँ से दिया गया है। इसका एक्सट्रैक्ट पढ़ने के बाद आप इस क्वेश्चंस को पढ़ोगे और उसका आंसर दोगे। फिर एक्सट्रैक्ट दिया गया है, फिर वहाँ के वहाँ के वहाँ से कुछ एमसीक्यूज हैं और उसको पढ़ने के बाद अच्छे से आप उसका ऑप्शन देखोगे, ठीक है। सो ये एमसीक्यूज हैं एक्सट्रैक्ट पे बेस्ड। और इसी तरीके से आगे आप अगर जाते हो तो यहाँ पे अब आपको दो दो नंबर वाले क्वेश्चंस मिलेंगे आपके लिटरेचर सेक्शन से, और आपने अगर अच्छे से पढ़ा है सब कुछ तो आप इसका आंसर दे सकते हो भाई, ठीक है। इसमें क्या है, एनी फाइव आपको करने हैं, ठीक है, छः में से आपको कोई फाइव करने हैं। और जो आपका सिक्स्थ क्वेश्चन है इसमें से आपको तीन में से कोई टू करने हैं। और जो आपका सेवेंथ जो आपका क्वेश्चन रहने वाला है इसमें से आपको एनी वन अटेम्प्ट करना है। ये किसी चैप्टर की थीम के ऊपर हो सकता है, एक लॉन्ग क्वेश्चन जैसे डीप वाटर के ऊपर है, ओके।
सो ये हो गया आपका। फिर एट्थ क्वेश्चन है, इसमें भी आपको एनी वन करना है। सो इस तरीके से आपका ये पूरा पेपर पंद्रह पेज का है जो कि यहाँ पे आके खत्म होता है। अगर आपको अच्छी लगी हो वीडियो, हेल्पफुल लगी हो, तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं वीडियो कैसी लगी है और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। जय हिंद, जय भारत, बहुत बहुत धन्यवाद।